Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ crispy sweet corn. ये बहुत ही टेस्टी tea-time snacks है और झटपट से तैयार हो जाता है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी रेसिपी पे अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें। Crispy sweet corn बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक cup sweet corn ले ली हूँ, एक स्मॉल साइज़ प्याज बारीक कटा हुआ, आधा टमाटर बारीक कटा हुआ, एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई और एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पे अनार के दाने ले ली हूँ, ये ऑप्शनल है। एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर ली हूँ, बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता, आधा छोटा चम्मच Chilli flakes, आधा छोटा चम्मच रोस्टेड जीरा का पाउडर, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला, नमक टेस्ट के अनुसार यूज करूँगी, एक चौथाई छोटा चम्मच Kashmiri lal mirch, एक छोटा चम्मच नींबू का रस मैं ली हूँ, थोड़ी सी काली मिर्च क्रश करके मैं डालूँगी। मैं सभी इंग्रेडिएंट्स और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। काला नमक एक चौथाई छोटा चम्मच और Refind oil इसे deep fry करने के लिए। Crispy sweet corn बनाने के लिए मैं एक बर्तन को गैस पे रख ली हूँ, उसमें दो कप पानी डालकर उसे बॉयल करूँगी। पानी बॉयल हो रहा है, मैं इसमें sweet corn को डाल दी और इसे एक बार मिक्स कर दूँगी चम्मच से और तीन से चार मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे मैं इसे बॉयल होने दूँगी। लो मीडियम फ्लेम पे मैं sweet corn को बॉयल कर रही हूँ। ये ऊपर छहलाने लगेगा, इसका मतलब ये बॉयल होकर तैयार हो गया। तीन से चार मिनट तक मैं कॉर्न को बॉयल कर ली हूँ। ये देखिए सारा कॉर्न ऊपर छहला रहा है, ये तैयार हो गया है। अब मैं इसे ड्रेन कर लूँगी। sweet corn को मैं ड्रेन करके ठंडा कर ली हूँ। अब मैं इस पर कॉर्नफ्लावर की कोटिंग करूँगी। एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लावर डाली, नमक मैं डाल दूँगी टेस्ट के अनुसार, थोड़ी सी काली मिर्च मैं क्रश करके डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि sweet corn पे कॉर्नफ्लावर की अच्छी सी कोटिंग हो जाए, ताकि जब मैं इसे deep fry करूँ तो ये क्रिस्पी बने। मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। कॉर्नफ्लावर की कोटिंग sweet corn पे अच्छे से हो गई है। अब मैं इसे deep fry करूँगी। sweet corn को deep fry करने के लिए मैं एक कढ़ाई को गैस पे रख के उसे गर्म करूँगी। अब मैं Refind oil में एक कॉर्न डालकर चेक करूँगी Refind oil गर्म हुआ है या नहीं। हमें बहुत ज़्यादा गर्म रिफाइंड नहीं चाहिए, थोड़ा गर्म रिफाइंड चाहिए। ये देखिए रिफाइंड हमें इतना ही गर्म चाहिए, इससे ज़्यादा गर्म होगा तो कॉर्न छिटक कर ऊपर पड़ने लगेगा। और फ्लेम को लो पे करके अब मैं इसमें कॉर्न को डाल दूँगी।
sweet corn को Refind oil में डालने के बाद फ्लेम को मैं मीडियम पे कर दूँगी और इसे पकने दूँगी। sweet corn को मैं मीडियम फ्लेम पे deep fry कर रही हूँ। इसे कुछ कुछ देर पर मैं चलाकर इसे गोल्डन होने तक पकाऊँगी। sweet corn गोल्डन हो गया है। मैं फ्लेम को लो पे करके इसे एक टिश्यू पे निकाल लूँगी ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। sweet corn को मैं deep fry करके निकाल ली हूँ। इसे मैं मिक्स कर ली। अब मैं इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दूँगी और इसमें सारे मसाले मिक्स करूँगी।
deep fry करने के बाद ये, दे, ये देखिए इसकी आवाज़ ये कितना क्रंची है।
Crispy sweet corn को और टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें मसाले मिक्स करूँगी। मैं इसमें प्याज डाली, टमाटर डाली, हरी मिर्च डाली मैं बारीक कटी हुई। यदि आप तीखा न खाना चाहें तो इसे अवॉइड कर सकते हैं। मैं चिली फ्लेक्स डाली, Kashmiri lal mirch डाली, रोस्टेड जीरा का पाउडर डाली मैं, चाट मसाला डाली, नींबू का रस मैं डाल दी और मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। सभी ingredients को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच काला नमक डालकर उसे मिक्स करूँगी। अब मैं इस पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता छिड़क दूँगी और अनार के दाने छिड़क दूँगी। अनार का दाना ऑप्शनल है, यदि आपके पास अवेलेबल नहीं है तो इसे अवॉइड कर सकते हैं, पर डालेंगे तो ये देखने में बहुत ही सुंदर और खाने में बहुत ही टेस्टी होगा। Crispy sweet corn बनकर तैयार है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।